Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज की हम वीडियो में डिस्कस करेंगे यूपी पुलिस उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ प्लस इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस plus UP SI new vacancy से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें। फ्रेंड्स, अगर आपने वीडियो ओपन कर दिया है तो पूरी लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स देखो आपके भर्तियों से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है और बिल्कुल सटीक, ठीक है। उसके बाद से आप अपनी राय रखिएगा कि आप क्या सोचते हो इन भर्तियों से रिलेटेड, ठीक है। और क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन और अमर उजाला वाले भैया ने क्या इन्फॉर्मेशन जो नोटिस है वो आर्टिकल है यूपीएसआई से रिलेटेड जारी किया है, हम इस वीडियो में ये भी डिस्कस करने वाले हैं और उसमें कितना सच्चाई है हम ये भी जानेंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले अभी आपकी स्क्रीन पर एक नोटिस दिख रहा होगा। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट हो गई है, आप सबसे पहले लाइक कर दीजिए और अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप लाइव सेशन में कमेंट्स कर पूछ सकते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स देखो यहाँ एक नोटिस जो कि इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस जो /TRAINING से रिलेटेड जो अंतिम जो इंटरनल एग्जाम प्लस पीओपी से रिलेटेड ये नोटिस जारी किया गया है और इसमें बहुत ही डिटेल से सारी इन्फॉर्मेशन दिया गया है, ठीक है। और फ्रेंड्स जैसे ही आप देख सकते हो आंतरिक जो परीक्षाएं और जो बाह्य परीक्षाएं हैं उसके बारे में और बताया गया है। इम्पोर्टेंट आपके लिए यही है कि 30 जुलाई को इनका जो है पीओपी देख सकते हैं पासिंग आउट परेड समाप्त हो जाएगा। उसके बाद से जो भी आपकी /TRAINING सेंटर हैं वो खाली हो जाएंगी और जो 2013 वाली भर्ती है जो वाले कैंडिडेट हैं उनको जो है अगस्त के लास्ट तक उनको /TRAINING के लिए बुला लिया जाएगा। अब बात यहाँ ये आ जाती है कि उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाले कैंडिडेट का क्या होगा, कब तक पहले मेडिकल होगा और /TRAINING की तो बात ही छोड़ो, पहले मेडिकल कब तक होगा, ठीक है। तो सारी बातें हम जानेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी आपके लिए इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। और आप देख सकते हैं आपको ये खबर पहले भी पता चल गई होगी कि 15 तारीख से 15 जुलाई से जो यूपी के जो केंद्र या फिर स्टेट के जो भी /TRAINING सेंटर्स जो है वो खुलेंगे, ना कि बंद रहेंगे, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये आपका अनलॉक 2 में ये जो भी है गाइडलाइंस जारी करी गई थी और ये आपके लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है। कोरोना वायरस संक्रमण के चलते केंद्र और राज्य सरकारों के सभी /TRAINING संस्थान बंद कर दिए गए थे, ठीक है। लेकिन अब उन्हें दोबारा से शुरू किया जा रहा है और 15 जुलाई से सैन्य केंद्रीय अर्धसैनिक बल, पुलिस और सिविल महकमों का प्रशिक्षण कार्यक्रम करने की भांति चलेगा, ठीक है। सभी महकमे अपना अपना /TRAINING शेड्यूल तैयार कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है। /TRAINING पर कोई भी रोक नहीं लगाया गया है इस कोरोना काल में, ठीक है। तो और जो भी पुलिस महकमा है अपना जो भी /TRAINING कार्य है शेड्यूल भी तैयार कर रहा है, प्रिपेयर कर रहा है, तो ये तो आपके लिए बहुत ही अच्छा साइन है, ठीक है। /TRAINING को लेकर पहली बात योगी जी ने क्या कहा था, जैसे ही /TRAINING सेंटर खाली होगी कैंडिडेट को /TRAINING पर बुला लिया जाएगा जो भी नए रिक्रूट है, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है। और फ्रेंड्स जैसे ही आप नीचे आएंगे तो आप ये सात जुलाई का जो है ये आर्टिकल पब्लिश किया गया था, जो कि आज तक आर्टिकल में ये आपको देखने को मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। और देख सकते हैं यूपीपी को दिया योगी ने निर्देश, जुलाई में होना चाहिए रुकी भर्तियों का कार्य। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें इस आर्टिकल में बताया गया है कि जितने भी भर्तियां रुकी हुई हैं उनका जो है जुलाई में कार्यक्रम, जुलाई में कार्यक्रम होना चाहिए। तो इसके बारे में बहुत ही अच्छे से जो है इसमें इंफॉर्मेशन दिया गया है कि यूपीपी को नोटिस दिया है कि जो भी यूपी में सिपाही भर्ती कार्य रुके हैं उन्हें पूर्ण रूप से जुलाई में आखिरी सप्ताह से पहले करने का जो है आ, मतलब देख सकते हैं यहाँ कि आखिरी सप्ताह के पहले। जी हाँ फ्रेंड्स, यानी कि ये आपके लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है, आप इसे नेगेटिव वे में मत लीजिएगा, पॉजिटिव वे में लिए लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ बोला जा रहा है कि जुलाई जुलाई के आखिरी सप्ताह तक इन भर्तियों से रिलेटेड कोई ना कोई आधिकारिक सूचना दी जाए, ठीक है, और इस भर्तियों को कंप्लीट कराने के बारे में जो है गवर्नमेंट की तरफ से बोल दिया गया है। तो फ्रेंड्स अब अब खुद अंदाज़ा लगा सकते हो, पहली बात तो training सेंटर पर रोक नहीं लगी, दूसरी बात जो है गवर्नमेंट की तरफ से ये भी खबर आ रही है कि जो भी प्रक्रिया है वो जुलाई के आखिरी सप्ताह से पहले जो भी कार्यक्रम है, जो भी भर्तियां रुकी हुई हैं उनको जो है प्रक्रिया में लाया जाए, क्रियाशील किया जाए, ठीक है, और इस पर कार्य किया जाए। तो बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। और फ्रेंड्स अब आप इससे खुद आइडिया या फिर अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपकी जो भर्ती है, ठीक है, वो जल्द ही इसके बारे में आपको सूचना मिलने वाली है, ठीक है। और फ्रेंड्स जो भी इकतालीस हज़ार बीस वाले कैंडिडेट हैं उनको तो हमने आपको पहले ही आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया था कि आपकी जो सुनवाई होने वाली है वो भी जो है जुलाई के आखिरी वीक तक जो है आपको सुनवाई में कोर्ट की तरफ से फैसला आएगा कि क्या आगे का प्रोसेस रहेगा, क्या और भी डेट बढ़ेगा, कि क्या होगा, सारी बातें हमें पता चल जाएगी जुलाई लास्ट तक, ठीक है। और ये फ्रेंड्स यूपीएसआई भर्ती से रिलेटेड है, जो कि अमर उजाला भैया ने ये जो है आर्टिकल पब्लिश किया है। और फ्रेंड्स ये आपके लखनऊ सिटी से ये आर्टिकल पब्लिश किया गया है, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो, यहाँ बोला गया है कि उप निरीक्षक और निरीक्षक सेवा नियमावली में संशोधन की बात बोली जा रही है। लेकिन फ्रेंड्स ये तो खबर आपकी आ गई है, लेकिन बात ये समझ में नहीं आ रही है कि अब इस खबर का क्या मतलब, जबकि विश्वकर्मा जी ने पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने कहा था कि नियमावली में जो भी संशोधन करने थे, ठीक है, भर्तियों से रिलेटेड हमने कर दिया है, नॉर्मलाइजेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस खबर का मतलब इसका, इस खबर को पढ़कर तो यही लगता है कि विश्वकर्मा जी झूठ बोल रहे थे, है ना, क्योंकि इसमें बोला गया है कि अब जो है ये प्रक्रिया आ, मतलब समाप्त हुई है और जो भी अब भर्तियां आएंगी या फिर अभी है, ठीक है, अब नए फार्मूले के तहत जो है पूरी प्रक्रिया कराई जाएगी।
लेकिन विश्वकर्मा जी ने तो ये कहा था कि जो भी प्रक्रिया है वो कंप्लीट करा ली गई है। तो कहने का मतलब यही है कि चार सालों से अभी बस यही संशोधन किया जा रहा था, आप खुद सोच सकते हैं, है ना। तो फ्रेंड्स देखो, ये बस भर्ती बोर्ड का बहाना है और कुछ नहीं। बाकी आप देख रहे हो बस कैसे भी आपकी ये भर्ती चली आए और जो भी ट्विटर अभियान चलाया जा रहा है यूपीएसआई से रिलेटेड, तो फ्रेंड्स आप उसमें हिस्सा ज़रूर लें। और ये आप देख सकते हो कैबिनेट ने उत्तर प्रदेश उप निरीक्षक और निरीक्षक नागरिक पुलिस सेवा नियमावली में सातवें संशोधन को मंजूरी दे दी है और इसके तहत लिखित परीक्षा में दिए जाने वाले अंक, ये हमने आपको सारी बातें पहले भी बताया है। तो कहने का मतलब यही है, सरकार की तरफ से तो पहले ही मंजूरी मिल चुकी थी, प्लस नियमावली में भी संशोधन हो चुके थे और ये बात खुद विश्वकर्मा जी ने बोला था। लेकिन अमर उजाला वाले भैया ने जो है ये खबर अब जो है पब्लिश किया है। क्या है पूरा मैटर अभी पूरा समझ में नहीं आ रहा है, कोई तो मतलब एक झूठ ही बोल रहा होगा, है ना। तो इस पर हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन हाँ ये ज़रूर कहेंगे फ्रेंड्स, यूपीएसआई आपकी भर्ती जल्दी आने वाली है। अगर आप प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो तो आज ही से स्टार्ट कर दीजिए। बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको यूपी पुलिस पदोन्नति बोर्ड की तरफ से कोई भी ऑफिशियली इन्फॉर्मेशन चाहिए तो। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.